हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे आलू मूली baigan ki sabji kukar में बनाएँगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है दो बैगन। बैगन को हमने इस तरह से काट लिया है और अच्छी तरह से साफ कर लिया है। तीन बड़े कच्चे आलू, आलू को हमने छीलकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। दो मूली को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एक टमाटर को हमने काट लिया है। चार हरी मिर्च और धनिया पत्ता। तो गैस पर हम कुकर चढ़ाएँगे। इसमें हम चार से पाँच चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। तो अब तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे दो तेज़पत्ता, चार हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा, थोड़ा सा अजवाइन और आधा चम्मच सौंफ डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे थोड़ा चटकने देंगे। तो अब ये चटक चुका है। तो अब इसमें डाल देंगे मूली, आलू भी डाल देंगे। तो आलू मूली को हमने इसमें डाल दिया है। देखिए, अब इसे हम मिलाएँगे। गैस यहाँ पर मीडियम रखेंगे और मीडियम आंच पे इसे पाँच से छः मिनट के लिए भून लेंगे। बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो अब पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे बैगन, साथ ही में टमाटर भी डाल देंगे और साथ ही में लहसुन भी डाल देंगे। आठ से दस लहसुन को हमने कूच लिया है। अब इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे बीच-बीच में चलाते हुए मीडियम आंच पे सात से आठ मिनट के लिए भून लेंगे। अगर लगे सब्जी कुकर में लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर भूनेंगे।
तो अब छः से सात मिनट हो चुके हैं, अब इसमें मसाले डालेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा कम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच चिकन मसाला डाल देंगे। चिकन मसाला ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल भी सकते हैं या नहीं भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। चिकन मसाला की जगह पर आप मीट मसाला भी डाल सकते हैं। और इसे बीच-बीच में चलाते हुए छः से सात मिनट के लिए भून लेंगे। तो अब छः से सात मिनट हो चुके हैं, अब इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे हमने एक गिलास पानी डाला है और थोड़ा सा और पानी डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। आप अपने ग्रेवी के अनुसार इसमें पानी डाल सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला, मिला देंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। तो अब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और फुल आंच पे इसमें एक सीटी लगने देंगे। तो अब एक सीटी लग चुका है, अब गैस बंद कर देंगे और कुकर को अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। तो देखिए कुकर अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो अब हम कुकर का ढक्कन खोल लेंगे, इसे एक बार मिला देंगे। अब इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता, मिला देंगे। तो अब baigan muli aalu ki sabji बनकर तैयार है। तो आप भी इस तरह से कुकर में सब्जी बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।